नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले LCM एंड HCF का short trick मेथड, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे एग्जाम में कैसे टाइम बचाना है, मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा कि LCM HCF को कैसे वहाँ पे फटाफट सॉल्व करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए, छोटा सा वीडियो होने वाला है, बहुत ही कारगर साबित होने वाला है आप लोगों के लिए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग LCM को देखेंगे, ठीक है। इन चारों क्वेश्चंस का LCM निकालेंगे। LCM निकालने का मैं आपको पहले LCM से ही बताता हूँ कि LCM का क्या करना पड़ता है। LCM फुल फॉर्म होता है फ्रेंड्स लीस्ट कॉमन और multiple. Least common multiple, multiple multiple का होता है फ्रेंड्स गुणज, जिसको हम लोग पहाड़ा बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग पहाड़ा के नाम से जानते हैं, ठीक है। पहाड़ा पढ़ना होता है, ठीक है। आप लोगों ने पहाड़ा तो बहुत पढ़ा होगा, तो आज जो है हम लोग पहाड़े पर ही LCM को हल करने वाले हैं, ठीक है। देखिए, लिस्ट सबसे छोटा, पहाड़े में जो सबसे छोटा आए, ठीक है। अब देखिए बताते हैं कैसे। दो चार छः, इनमें से सबसे बड़ा कौन है फ्रेंड्स, तो छः है। छः को हम लोग पहले टिक कर लेंगे। LCM में हमेशा बड़े को टिक कर लेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे कि देखेंगे कि दो का इसमें भाग जा रहा है तो जा रहा है, चार का जा रहा है नहीं जा रहा है, चार का छः में भाग नहीं जा रहा है, तो क्या करेंगे, छः का पहाड़ा पढ़ेंगे। छः का पहाड़ा, छः दूनी बारह, ठीक है। छः का पहाड़ा क्या होता है फ्रेंड्स, छः दूनी बारह। अब देखिए दो का जा रहा है, जा रहा है, चार का भाग जा रहा है, हाँ जा रहा है, तो LCM क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, LCM हो जाएगा, इस Question का आंसर हो जाएगा बारह आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम लोगों को निकालना है। नेक्स्ट Question की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आठ बारह सोलह, LCM निकालना है तो सबसे पहले बड़ी संख्या को चूज करना है। LCM निकालने के लिए सबसे पहले बड़ी संख्या को, सोलह, आठ से सोलह जा रहा है, बिल्कुल जा रहा है, बारह से सोलह में भाग लग रहा है, नहीं लग रहा है, तो क्या करेंगे, सोलह का पहाड़ा पढ़ेंगे। सोलह का पहाड़ा बत्तीस, चेक करना है फ्रेंड्स। मैं यहाँ पे आपको धीरे धीरे बता रहा हूँ ताकि आप सीख जाओ एक बार, तो आप आसानी से स्पीड में क्वेश्चंस को हल कर सकते हो। तो आठ का जा रहा है, यस जा तो रहा है, बारह का जा रहा है, नहीं जा रहा है, ठीक है। फिर क्या करेंगे, सोलह का आगे वाला पहाड़ा पढ़ेंगे, तो सोलह तिया अड़तालीस, ठीक है। आठ का जा रहा है, बिल्कुल जा रहा है, बारह का भी जा रहा है, तो इस तरह से जो है दोनों संख्या का जा रहा है भाग, तो इस तरह से यहाँ इस Question का आंसर हो जाएगा LCM अड़तालीस, ठीक है। इस Question का आंसर अड़तालीस, इस Question का बारह, ठीक है। इस तरह से हल करना। ठीक इसी प्रकार यहाँ पे भी आते हैं, तीन छः आठ, सबसे बड़ी संख्या आठ, चेक करते हैं, तीन का जा रहा है भाग, नहीं जा नहीं जा रहा है, छः का भी नहीं जा रहा है, तो तो यहाँ पे आठ का पहाड़ा पढ़ेंगे। आठ का पहाड़े में क्या आता है, सोलह आता है, सोलह तो नहीं जाएगा। फिर आठ का आगे वाला पहाड़ा चौबीस, ठीक है, तो चौबीस, तीन से चौबीस जा रहा है, यस, छः से भी भाग लग जा रहा है, तो जब दो सभी संख्याओं में भाग लग जा रहा है तो इसका LCM क्या हो जाएगा, चौबीस, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, दस बीस तीस, सबसे बड़ी संख्या तीस को चूज़ कर लेंगे।
दस से भाग जा रहा है, जा रहा है, बीस से जा रहा है, नहीं जा रहा है, तो इसका पहाड़ा पढ़ेंगे, तीस दूनी साठ, ठीक है, तीस दूनी साठ। देखिए दस से जा रहा है, यस, बीस से जा रहा है, यस, तीस से तो ये जाएगा ही जाएगा क्योंकि इसके गुणज में पहाड़े में है। तो इस तरह से LCM क्या हो जाएगा, इसका साठ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है LCM को ईजी वे में सॉल्व करना है एग्जाम में टाइम बचाने के लिए, ठीक है। जल्दी से जल्दी पहाड़ा का पहाड़ा जो है हम लोग पढ़ेंगे और उसके बाद आंसर निकाल देंगे LCM के लिए। अब LCM के लिए जो एचसीएफ के लिए जो अलग मेथड है मैं आपको इस वीडियो में ही बताऊंगा। सबसे पहले आप लोग, उम्मीद है आप लोगों को ये समझ में आया होगा LCM कैसे निकालना है। LCM में सबसे पहले बड़ी संख्या को चूज़ करना है, अगर सभी संख्या का भाग जाता है तब तो ठीक है यही हो जाएगा, अगर नहीं जाता है तो इसका पहाड़ा पढ़ते चले जाना है। जब सभी संख्या कट जाए जिस जिस पहाड़े के संख्या से, उसका जो है वो आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग जो है एचसीएफ भी सीख लेते हैं, ठीक है। इसमें मल्टीपल होता है फ्रेंड्स, इसमें फैक्टर किया जाता है। मल्टीपल LCM में क्या क्या आता है, मल्टीपल यानी कि उसका गुना गुणज पहाड़ा पढ़ना होता है। एचसीएफ में क्या करना पड़ता है फ्रेंड्स, फैक्टर, ठीक है, उसको तोड़ना पड़ता है। अब किसको तोड़ना पड़ता है चलिए आगे हम लोग समझते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग जो है एचसीएफ का भी मेथड सीख लेते हैं। एचसीएफ में क्या करना है फ्रेंड्स कि highest common factor, highest common factor, factor करना है यानी कि तोड़ना है, गुणनखंड करना है, ठीक है। जैसे मैं आपको बोल दूं चार का गुणनखंड करके बताइए, तो आप बोलोगे दो गुना दो गुना एक, आप यही बोलोगे। छः का बोलेंगे तो आप कहोगे दो गुना तीन गुना एक। ऐसे ही फैक्टर क्या आता है फ्रेंड्स, यही इसी को फैक्टर कहते हैं। अब इसी के द्वारा हम लोग जो है एचसीएफ को भी शॉर्ट तरीके से हल करने वाले हैं, बिल्कुल ईजी वे में। देखिए फ्रेंड्स अब एचसीएफ है, एचसीएफ हाईएस्ट यानी कि फैक्टर करने के बाद जो सबसे बड़ी संख्या आए वही उसका एचसीएफ होगा, ठीक है। यानी कि चलिए हम इसमें क्वेश्चंस में सारा डाउट क्लियर कर देते हैं, ठीक है। देखिए दो चार छः, अब इसका हम लोगों को क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है। तो इसके लिए हमको सबसे पहले छोटी संख्या को चूज़ करना होगा। LCM में बड़ी संख्या, एचसीएफ में छोटी संख्या को चूज़ कर लें। अब ये चेक करना है कि जिस संख्या को मैंने चुना है क्या उस संख्या से शेष में भाग लग रहा लग रहा है, दो से चार में भाग भाग लग रहा है, यस लग रहा है। दो से छः में लग रहा है, यस लग रहा है। तो इसका एचसीएफ जो है दो ही हो गया, इसका एचसीएफ दो ही हो गया, ठीक है। यहाँ आते हैं आठ बारह सोलह। अब देखते हैं सबसे छोटी संख्या आठ है, आठ से बारह में भाग लग रहा है, नहीं लग रहा है। आठ से सोलह में भाग लग रहा है, लग रहा है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, भाग तो नहीं लगा पूरा पूरा सब में, तब क्या करेंगे आठ का टुकड़ा करेंगे। देखिए चार दूनी आठ, ठीक है। अब देखिए चार से कट रहा है, चार से आठ कट रहा है, चार से बारह भी कट रहा है, चार से सोलह भी कट रहा है। अब आप कहोगे दो से आठ भी कट रहा है, दो से बारह भी कट रहा है, दो से सोलह भी कट रहा है। इस क्वेश्चन में जो है आपका सारा डाउट क्लियर होने वाला है। तो यहाँ पे जो आप लोग आंसर करोगे फ्रेंड्स, आप लोग दो भी कर सकते हो, चार भी कर सकते हो, लेकिन ये गलत है। क्यों? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका चार। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा चार। अब क्यों बताते हैं, यहाँ पे आप पढ़िए, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर तोड़ने के बाद जो सबसे बड़ी संख्या आती है, अगर उस संख्या से तीनों में भाग लग जाता है तो वही उसका आंसर होगा, ना कि ये छोटा वाला।
छोटा बड़ा में जो भी, अगर बड़ा वाला से भाग लग रहा है तो बड़ा वाला उसका आंसर होगा, छोटा वाला कभी नहीं होगा। तो फैक्टर करने के बाद अगर बड़ा वाला से भाग लग रहा है तो बड़ा वाला ही आंसर होगा। अगर ये चार से भाग नहीं लगता फ्रेंड्स, दो से लगता तो आपका यहाँ पे आंसर दो होता है, ठीक है। उम्मीद आपको समझ में आई होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे और समझ में आएगा। देखिए आगे तीन छः आठ, सबसे छोटी संख्या तीन, तीन से भाग लग रहा है, छः में लग रहा है, आठ में नहीं लग रहा है, तो क्या करें इसका फैक्टर, फैक्टर तीन गुने एक हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तीन से तो नहीं लगा किसी में, इसमें नहीं लगा, दो में लगा। अब एक से क्या करेंगे, एक से भाग लगाएंगे, तीन में लग गया, लग गया, लग गया, यानी एक से सभी में भाग लग जाता है, इसलिए ऐसे अब जो है इसका एक होगा आंसर, ठीक है। अगला देखते हैं फ्रेंड्स, अगला है दस बीस तीस। अब इसमें सबसे छोटी संख्या दस, ठीक है। अब दस को क्या करेंगे फ्रेंड्स, चेक करेंगे, बीस तीस लग तो गया भाग, सब में भाग लग गया, तो इसका एच क्या आ जाएगा, ये हो गया दस, ठीक है। यहाँ पे आपको समझ में आई होगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है इसको हल करना था, ठीक है। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। फ्रेंड्स एक बात हमेशा याद रखना है कि एचसीएफ में हमेशा जो हाईएस्ट, जो सबसे बड़ा वाला कॉमन फैक्टर आता है, जो सबसे बड़ा वाला कॉमन फैक्टर यानी कि सब में भाग लग जाता है बड़ा वाला संख्या से, उसी बड़े संख्या को लेना है, ना कि छोटे वाले को। अगर एक बड़ा संख्या से भी भाग लगे, एक छोटा संख्या से भी भाग लगे, तो उनमें से जो बड़ा संख्या होगा उसको चूज करेंगे, वही उसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने LCM HCF का जो शॉर्ट Trick बताया इजी वे में, आपको बस दो तीन बार और प्रैक्टिस करना है, बाकी बात जो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। फ्रेंड्स उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर कोई कमी रह गई है तो प्लीज़ वीडियो के लास्ट में जो कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट जरूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।